जैसे जैसे छठ का पर्व नज़दीक आता है वैसे वैसे पूरे देश का माहौल भक्तिमय होता जाता है। जी हाँ, छठ का पर्व है ही कुछ इस कदर कि यह सिर्फ बिहार और झारखंड तक अब सीमित नहीं रह गया है। इसने अपना दायरा तोड़कर न जाने किन किन सरहदों को पार कर लिया है। खैर, आज हम बात करेंगे पवन सिंह के तीन छठ गीतों की जो कि लगातार ट्रेंड कर रहे हैं। पवन सिंह का एक ट्रेडिशनल सॉन्ग जोड़े जोड़े फलवा, ये तो आप सभी को पता है कि ये कितना प्यारा सॉन्ग है। इसी गाने को एक ही दिन में दो बार अपलोड किया गया और ये गाना दोनों बार ट्रेंडिंग में चल रहा है। साथ ही पवन सिंह का एक और पुराना गाना है जो ट्रेंडिंग में चल रहा है। तो आपको बता दें कि पावर स्टार पवन सिंह के ये तीन गाने ट्रेंडिंग में चल रहे हैं। तीन क्या दो गाने हैं, लेकिन एक ही गाने को दो बार अपलोड किया गया तो इसलिए इसका आंकड़ा जो है तीन बार हो गया है। यहाँ पर ये हम ज़रूर कहना चाहेंगे कि लोगों के नए छठ गीतों का इंतज़ार है, लेकिन पवन सिंह के पुराने छठ गीत ही अभी से ट्रेंड करने लगे, तो सोचिए नया छठ गीत आएगा तो वो कितना ट्रेंड करेगा। साथ ही अभी तक नवरात्रि के गाने ट्रेंडिंग से उतरे नहीं है, लाल घाघरा ट्रेंडिंग से उतरा नहीं है और अब लोग छठ गीतों का इंतज़ार कर रहे हैं। जैसे ही छठ गीत आएंगे आप सभी जानते हैं कि किस कदर उनकी डिमांड होगी। वैसे आपको ये हम श्योर कर देते हैं, नवरात्रि से बढ़कर ही छठ गीत होंगे पावर स्टार पवन सिंह के, क्योंकि इस बार भी पावर स्टार पवन सिंह ने छठ गीतों में कमाल और धमाल करने का मन बना लिया है, क्योंकि इस बार वो आ रहे हैं सुरों की मल्लिका अनुराधा पौडवाल के साथ, जिन्हें भक्ति रस के लिए जाना जाता है। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार GOSSIP के लिए हमें SUBSCRIBE करना बिल्कुल ना भूलिए।